हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो ये करंट अफेयर की सीरीज़ है जहां पर हम पिछले एक साल का करंट अफेयर कवर कर रहे हैं आपके एग्जाम के लिए। और पिछले वाले वीडियोस नहीं देखें तो देख लीजिए। एक और नया कुछ किया है मैंने आप लोगों के लिए, कल आपके लिए एक वीडियो आ जाएगा जिसमें पिछले एक साल के टॉप एक हज़ार करंट अफेयर की सीरीज़ है जो कि सुपर फास्ट तरीके से है, यानी एग्जाम से जस्ट पहले मैंने अपलोड कर दूंगा इसको, कल ही अपलोड कर दूंगा। यानी एक डेढ़ घंटे में आप एक हज़ार क्वेश्चन आपके सुपर फास्ट तरीके से रिवीजन हो जाएंगे, ताकि आप एक से ज़्यादा बार उस वीडियो को आप देख पाएँ। ठीक है, तो लाइक शेयर कर देना ताकि वो वाले वीडियो हम जल्द अपलोड कर दें। और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। पीडीएफ जितनी भी आप लेना चाहते हैं वो सारी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से। तो फटाफट वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहे नए नए वीडियोस बनाने का। और देखते हैं आज आपका स्कोर क्या है, कितने करंट अफेयर के क्वेश्चन आप सही कर पाते हैं। तो पहला क्वेश्चन आज का हमारा ये है कि भारत और किस देश की नौसेनाओं ने हाल ही में यमन के पास अदन की खाड़ी में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास किया। यमन के पास अदन की खाड़ी में भारत और जर्मनी के बीच में एक नौसैन्य अभ्यास हुआ था, याद रखेंगे नौसैन्य अभ्यास। अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक में भारत की अवनी लेखरा ने महिला की 10 मीटर एयर राइफल में फाइनल मैच में कौन सा पदक जीता था? नाम क्या है? अवनी लेखरा ने। ठीक है, 10 मीटर एयर राइफल में कौन सा पदक जीता था? उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, यानी स्वर्ण पदक जीता है। अगला है कि कौन सा देश 3 सितंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2020-21 की मेजबानी करेगा? तो जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत कर रहा है, भारत ने की है, यानी बी आपका सही आंसर है। अगला है कि सुमित अंतिल, जिन्होंने टोक्यो पैरालंपिक खेलों में गोल्ड मेडल यानी स्वर्ण पदक जीता है, उनका संबंध कौन से खेल से है? सुमित अंतिल जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था टोक्यो पैरालंपिक में, और किस खेल से संबंधित है? भाला फेंक से संबंधित है। सी आपका सही है। अगला है कि राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड ने डेयरी किसानों की मदद के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड ने एक पोर्टल लॉन्च किया था, ई गोपाला। याद रखें कौन सा पोर्टल? ई गोपाला के नाम से। अगला है कि राजस्थानी साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से किस लेखक को सम्मानित किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो राजस्थानी साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 भंवर सिंह सामोर को, यानी एक आपका सही आंसर। अगला है कि हाल ही में खबरों में रहे डॉक्टर फिरदौसी कादरी और मोहम्मद अमजद साकिब किस पुरस्कार के प्राप्तकर्ता हैं? इन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया है? फिरदौसी कादरी को और मोहम्मद अमजद को इन्हें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक आपका सही है। अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक में पदक जीतने वाले मरियप्पन थंगावेलू और शरद कुमार, इनका संबंध कौन से खेल से है? मरियप्पन थंगावेलू और शरद कुमार जिन्होंने टोक्यो पैरालंपिक में पदक जीता है, ये ऊंची कूद से संबंधित हैं। डी आपका सही है।
अलग कि मॉर्गन स्टेनली ने वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो 10.5 प्रतिशत रहने का एक आपका सही है। अगला कि भारत के लिए टेस्ट मैचों में 31 गेंद पर अर्धशतक लगाने वाले कपिल देव की जो 30 गेंदों पे उन्होंने अर्धशतक लगाया था उसका रिकॉर्ड तोड़ दिया, यानी दूसरे बल्लेबाज कौन बन गए हैं। यानी पहले 30 गेंदों पर कपिल देव जी का था और अभी 31 गेंदों पर बनाने वाले शार्दुल ठाकुर हैं, यानी राइट आंसर आपका सी है। अगला है कि निम्न में से किस भारतीय ने टोक्यो पैरालंपिक की हाई जंप स्पर्धा में सिल्वर मेडल जीता है? टोक्यो पैरालंपिक की हाई जंप स्पर्धा में सिल्वर मेडल किसने जीता था? प्रवीण कुमार ने, एक आपका सही है। अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक स्पर्धा में भारत के लिए चौथा स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रमोद भगत किस खेल से संबंधित है? एक तो प्रमोद भगत ने कौन सा पदक जीता है टोक्यो पैरालंपिक में? गोल्ड मेडल जीता है और बैडमिंटन में, यानी सी आपका सही है। अगला है कि किस मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 लॉन्च किया है? स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा किया गया है, यानी एक आपका सही है। अगला है कि निम्नलिखित में से किस टीम ने इंडियन प्रीमियम लीग 2021 का चौदहवां संस्करण जीता है? तो ये अभी आपको पता है, नया ही क्वेश्चन रह गया ये तो चेन्नई सुपर किंग्स ने, सी आपका ठीक है। अगला है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक कौन सी है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत कौन से स्थान पर है? भारत 101वें स्थान पर है, यानी डी आपका सही है। अगला प्रश्न है कि फौज के द्वारा प्रकाशित विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2021 रैंकिंग में कौन सी भारतीय कंपनी शीर्ष स्थान पर है? तो इसमें भारतीय रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है ये शीर्ष स्थान पर है, एक आपका सही है। अगला है कि किस शहर में भारत की पहली रोपवे परिवहन सेवा शुरू की गई? भारत की पहली रोपवे परिवहन सेवा वाराणसी में शुरू की गई, यानी बी आपका सही है। अगला है कि मित्र शक्ति भारत, मित्र शक्ति जो है भारत और किस देश के मध्य एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? ठीक है, मित्र शक्ति क्या है? संयुक्त सैन्य अभ्यास है भारत के बीच में, और दूसरा देश जो था वो था श्रीलंका, यानी भारत और श्रीलंका के बीच में हुआ। अगला है कि भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र की स्थापना किस शहर में की गई है? तो भारत के पहले अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र राजधानी जयपुर में ही बना है, राजस्थान में ही, बी आपका ठीक है। अगला है कि सुनील छेत्री जो हाल ही में चर्चा में रही थी, उनका संबंध कौन से खेल से है? तो फुटबॉल की खिलाड़ी हैं ये, राइट आंसर आपका एक नंबर सही आंसर। अगला है कि अभ्यास मालाबार भारत और किस सशस्त्र बल से संबंधित है? तो भारत के कौन से सशस्त्र बल से? भारतीय नौसेना से संबंधित है, यानी एक आपका सही है।
अगला है कि केंद्र सरकार ने किसे एक बार फिर से राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष बनाया है? राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष है प्रियंक कानूनगो, यानी राइट आंसर आपका सी है। अगला है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने भारत के लिए 2021 state of the education report launch की, नो टीचर नो क्लास। ठीक है, ये रिपोर्ट है नो टीचर नो क्लास और ये यूनेस्को के द्वारा की गई, यानी बी आपका ठीक है। अगला है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किसे बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए सी के प्रहलाद अवार्ड दिया गया? ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के ऐड किया अभी। सी के प्रहलाद अवार्ड किसे दिया गया है? तो सत्या नडेला के द्वारा किया गया है। ठीक है, मेरे नाम के अवार्ड भी हैं, पता है ना, लाइक कर देना फटाफट अभी। ठीक है, चलिए मजाक की बात ही। अगला कि प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ में निम्न में से किसे नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया है? ठीक है, पीएमओ में नया सचिव जो नियुक्त किया है वो मीरा मोहंती को, यानी राइट आंसर बी है। अगला है कि भारत में आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में कितने पदक भारत ने जीते? तो बात है टोटल तियालीस, फोर्टी थ्री, सी आपका ठीक है। अगला कि राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली है? नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? अकील कुरैशी बने हैं, यानी एक आपका सही है। अगला है कि निम्नलिखित में से किसे आर्थिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? आर्थिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? डेविड कार्ट को, जोशुआ अग्रिस्ट को, गुइडो इम्बेंस को, या इन सभी को? तो इन सभी को दिया गया है, डी आपका सही है। अगला है कि फौज की तरफ से जारी ताज़ा रैंकिंग में निम्न में से कौन शीर्ष अमीर भारतीयों में पहले स्थान पर है? तो ये तो मुकेश अंबानी जी हैं, आपको याद ही होगा इस प्रश्न का आंसर। तो अगला है कि विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली देश की पहली महिला पहलवान कौन बन गई है? विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली महिला पहलवान है अंशु मलिक, यानी डी आपका ठीक है। अगला कि भारतीय रिजर्व बैंक ने मौद्रिक नीति समिति ने लगातार आठवीं बार रेपो दर को कितना बनाए रखा? तो रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति ने जो रेपो दर है वो भी चार प्रतिशत, यानी सी आपका ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से किसे साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? साहित्य के लिए अब्दुल रज्जाक गुरना को, एक आपका सही है। अगला है कि निम्नलिखित में से किसी नोबेल शांति पुरस्कार 2021 पुरस्कार दिया गया है? नोबेल शांति पुरस्कार किसे दिया गया है? मारिया रेसा, दिमित्री मुटार, सॉरी मुराटोव या इन दोनों को? तो इन दोनों को ही दिया गया है, एक भी दोनों आपका सही है।
अगला है कि जिम कार्बेट पार्क का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? जिम कार्बेट पार्क का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया है। रामगंगा नेशनल पार्क यानी डी हो जाएगा आपका सही आंसर, यानी डी आपका सही आंसर है। तो इनमें से क्या आपका स्कोर रहा है, कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं, कमेंट करके बताइए। पीडीएफ अगर आप लेना चाहते हैं सभी पीडीएफ तो टेलीग्राम चैनल पर, और मोस्ट इंपॉर्टेंट कल की क्लास ज्वाइन कर लेना, जहां पर हम एक हज़ार टॉप करंट अफेयर के क्वेश्चन करेंगे पिछले एक साल के, वो भी सुपर फास्ट यानी कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन। और एक राजस्थान जीके के अगर आप सुपर फास्ट रिवीजन करना चाहते हैं तो पच्चीस सौ एम सी क्यूज़ की हमने कम समय में एक सीरीज़ की थी और रात को डेली आठ बजे हम लाइव टेस्ट करते हैं। तो आप लोगों के लिए इतनी मेहनत होती है, तो वीडियो को लाइक शेयर आप ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इसके बाद में भी आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए हम रोज़ाना जो है नई नई सीरीज, नई नई टेस्ट सीरीज और ख़ास तौर से हमारी सुपर फास्ट सीरीज है जो इसको कंटिन्यू रखेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।